आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello guys, हमारा क्वेश्चन यहाँ पे आज है डेफिनेट इंटीग्रेशन का। और क्वेश्चन क्या है हमारा, इंटीग्रेशन x प्लस वन का whole square upon root x d x, ठीक है। तो इसका इंटीग्रेशन हमें करना है और इंटीग्रेशन की लिमिट है वन से टू, यानी कि x की लिमिट है वन से टू, ठीक है, इंटीग्रेशन में। तो देखो यहाँ पे सबसे पहले अपन क्या करते हैं, एज्यूम कर लेते हैं लेट जो हमारा इंटीग्रेशन के बाद जो वैल्यू आएगा वो आई के इक्वल है। तो I is equal to क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन वन से टू एक्स प्लस वन का whole square whole divide by root x d x, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जो ऊपर में हमारा टर्म है एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, इसको मैं क्या करूँगा, स्प्लिट कर दूंगा ए प्लस बी के होल स्क्वायर से। तो क्या हो जाएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर यानी एक्स का square plus two x plus one हो जाएगा और होल डिवाइड बाय क्या है, रूट एक्स और ये डी एक्स, ठीक है। ऐसा कुछ आ जाएगा इंटीग्रेशन। अब देखो यहाँ पे अपन क्या करते क्या है कि सारे इंटीग्रेशन को स्प्लिट कर लेते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे इंटीग्रेशन को स्प्लिट करूँ तो क्या हो जाएगा, ये हमारा अंदर में यानी वन से टू, ठीक है। अब अंदर में मैं क्या करूँगा, इसको मैं लिख सकता था एक्स का स्क्वायर अपॉन एक्स के पावर हाफ, ऐसा लिख सकता था, ठीक है, एक्स रूट एक्स को plus two times x upon x के पावर हाफ, सबसे एक्स के पावर हाफ से मैं डिवाइड कर रहा हूँ स्प्लिट करके, तो ये वन अपॉन एक्स के पावर हाफ और ये होल डी एक्स था हमारा, ठीक है। अब यहाँ से हमें मिलेगा क्या, तो इंटीग्रेशन हमारी बन जाएगी वन से टू और ये देखो एक्स के पावर क्या हो जाएगा टोटल यहाँ पे two minus half plus two times यहाँ पे टोटल एक्स का पावर क्या हो जाएगा वन माइनस हाफ और यहाँ पे एक्स के पावर माइनस हाफ और ये टोटल का इंटीग्रेशन हमें करना है यानी कि डी एक्स, ठीक है। तो यहाँ से हमें और क्या मिला, इसको सॉल्व करें फर्दर, तो ये हमारा हो जाएगा वन से टू, ठीक है, एक्स के पावर ये टू माइनस हाफ यानी कि थ्री बाई टू, ठीक है, ये तो थ्री बाई टू हो गया, प्लस टू टाइम्स एक्स के पावर क्या हो जाएगा ये हाफ और ये क्या था हमारा एक्स के पावर माइनस हाफ और ये होल डी एक्स, ठीक है, ये हमारी इंटीग्रेशन बन गई। अब देखो हमें एक फार्मूला पता होता है कि यहाँ पे अपन फार्मूला का बात करें तो वो होता क्या है, अगर मेरे को इंटीग्रेशन करना है एक्स के पावर एन का, तो इसकी इंटीग्रेशन की वैल्यू क्या होती है, एक्स के power n plus one upon n plus one और एक इंटीग्रेशन कांस्टेंट सी आता है। लेकिन डेफिनेट इंटीग्रेशन में वो इंटीग्रेशन कांस्टेंट जीरो हो जाता है, तो हमें ज़रूरत नहीं पड़ता। तो x के पावर n का इंटीग्रेशन कैसे होता है, पावर एक इंक्रीज हो जाता है और उसी से अपन डिवाइड भी कर देते हैं। तो सिमिलरली इसका इंटीग्रेशन करो जो फर्स्ट टर्म है हमारा, तो आई हमारा क्या बन जाएगा, सबसे पहले वाले का इंटीग्रेशन करूँ यानी कि x के पावर थ्री बाई टू का, तो हमारा क्या हो जाएगा x के power three by two plus one upon three by two plus one, ठीक है। फिर देखो सेकेंड का अपन इंटीग्रेशन करें तो टू टाइम्स क्या हो जाएगा x के power half plus one upon half plus one. Third का अपन क्या रहे तो क्या हो जाएगा x के power minus half plus one upon Minus half plus one और टोटल लिमिट हमारी कहाँ से कहाँ जाएगी इंटीग्रेशन की? वन से टू, ठीक है? तो ये हमारी इंटीग्रेशन की लिमिट जाएगी। अब इसको सॉल्व करते हैं अपन फर्दर। तो देखो, ये हमारा लिखा क्या हुआ है? एक्स के पावर फाइव बाई टू और ये हमारा नीचे भी हो जाएगा फाइव बाई टू, ठीक है? आगे अपन देखें तो टू टाइम्स यहाँ पे क्या है? एक्स के पावर थ्री बाई टू और नीचे भी है थ्री बाई टू प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा? एक्स के पावर हाफ़ अपॉन हाफ़ और ये टोटल हमारे इंटीग्रेशन की लिमिट वन से टू, ठीक है? तो ये हमारी इंटीग्रेशन बन गई। इसको और अरेंज करके अपन कैसे लिख सकते थे? तो two by five five by two को ऊपर करूँ तो और ये एक्स के पावर आ जाएगा फाइव बाई टू प्लस इसको और क्या लिख सकते थे? Two into two by three यानी कि फोर बाई थ्री इसको डायरेक्ट लिख सकता हूँ मैं। तो इसको मैं लिख दूंगा फोर बाई थ्री, ठीक है? तो फोर बाई थ्री और एक्स के पावर हमारा क्या था यहाँ पे? एक्स के पावर थ्री बाई टू, ठीक है? प्लस यहाँ पे टू टाइम्स क्या हो जाएगा? एक्स के पावर हाफ़ और टोटल की लिमिट इंटीग्रेशन की है वन से टू, ठीक है? अब देखो, यहाँ पे एक बार क्या करेंगे अपन? सबसे पहले यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ? एक्स के पावर हाफ़ को कॉमन ले सकता हूँ। तो एक्स के पावर हाफ़ को अगर अपन कॉमन लें, ठीक है, टोटल में से, यहाँ पे मैं टोटल में से एक्स के पावर हाफ़ को कॉमन ले रहा हूँ तो क्या हो जाएगा हमारा? एक्स के पावर हाफ़ बाहर आ जाएगा, अंदर क्या बचेगा? टू बाई फाइव और यहाँ पे क्या बचेगा एक्स के पावर हाफ़ कॉमन लेने के बाद? एक्स का square plus four by three, यहाँ पे क्या बचेगा? एक्स बचेगा और यहाँ क्या बचेगा? टू बचेगा, वन से टू, ठीक है, ये टोटल की लिमिट है हमारी वन से टू जो है, ठीक है, तो ये टोटल की लिमिट वन से टू एक्स में जा रही है। अब देखो यहाँ पे एक बार क्या करेंगे अपन, एक बार एक्स का जगह पे टू पुट करते हैं और एक बार वन पुट करते हैं, तो एक बार टू पुट करो तो क्या हो जाएगा ये रूट टू, ठीक है, और फिर क्या आ जाएगा हमारा अंदर में टू बाई फाइव और ये हो जाएगा टू का square plus four by three, यहाँ पे टू और प्लस टू, ठीक है। तो एक बार हमने टू पुट किया एक्स की जगह पे और एक बार क्या पुट करेंगे, वन पुट करेंगे, ठीक है। तो वन पुट करो तो क्या हो जाएगा, ये तो वन ही बन जाएगा, ये एक्स के पावर जो हमारा हाफ है वो वन पुट करने पे वन बच जाएगा, और ये क्या बचेगा हमारा टू बाई फाइव, फिर क्या बचेगा हमारा फोर बाई थ्री प्लस में फोर बाई थ्री, और फिर क्या बचेगा हमारा प्लस टू, ठीक है, वन पुट करने पे एक्स के जगह पे, ओके। तो ये टोटल हमारी वैल्यू आ गई। अब इसको हमें सॉल्व करना है, तो यहाँ पे सॉल्व करते हैं अपन, तो क्या हो जाएगा हमारा, देखो ये मैंने तो रूट टू बाहर ही रखा, ओके, और यहाँ नीचे से अपन फिफ्टीन कॉमन फिफ्टीन एलसीएम ले सकते हैं, तो फिफ्टीन यहाँ पे एलसीएम लूँ अपन, फिफ्टीन एलसीएम ले लो, तो ऊपर में हमारा क्या हो जाएगा, देखो ये तो हमारा कितना है फोर इंटू टू यानी कि एट, तो एट थ्री जा क्या होता है ट्वेंटी फोर, तो ये हमारा ऊपर में आ जाएगा ट्वेंटी फोर, ठीक है। फिर देखते हैं अपन, तो ये क्या आ जाएगा एट, और ये हमारा फिफ्टीन, फिफ्टीन एलसीएम लिया है तो एट इंटू फाइव यानी कि फोर्टी हो जाएगा ये हमारा, ठीक है, और ये प्लस ये हमारा क्या हो जाएगा थर्टी, तो ये हमारा आ गया टोटल वैल्यू, ठीक है। तो अब इसके बाद, इसके बाद अपन सेकेंड वाला टर्म देखते हैं। सेकेंड वाला हमारा नीचे एलसीएम फिर से फिफ्टीन आएगा, तो ऊपर में क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पे सिक्स प्लस ट्वेंटी प्लस थर्टी ऐसा कुछ बन जाएगा, ठीक है। फिफ्टीन एलसीएम, तो इनको सॉल्व करो तो ये हमारा लिखा हुआ है रूट टू इंटू ये क्या हो जाएगा twenty four plus forty plus thirty यानी कि नाइन्टी फोर अपॉन फिफ्टीन, ठीक है, माइनस ये क्या हो जाएगा फिफ्टी सिक्स अपॉन फिफ्टीन, ठीक है। अब देखो यहाँ से दोनों से कॉमन क्या आ सकता है हमारा, दोनों से हमारा नीचे फिफ्टीन कॉमन आ सकता है, ठीक है। और क्या कॉमन ले सकता हूँ, टू कॉमन ले सकता हूँ, तो बचेगा क्या अंदर में हमारा यहाँ पे, ये हमारा हो जाएगा फोर्टी सेवन रूट टू, ठीक है, माइनस यहाँ पे क्या बचेगा हमारा टू कॉमन लेने पे, टू बाई फिफ्टीन कॉमन लेने पे यहाँ पे क्या बचेगा अट्ठाईस, ठीक है, ट्वेंटी एट। तो ये हमारा इंटीग्रेशन क्या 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 हो जाएगा फाइनल वैल्यू, ठीक है। तो ये हमारा इंटीग्रेशन का फाइनल आंसर है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।